दोस्तों, trident लिमिटेड की बात करें तो टेक्सटाइल सेक्टर का एक ऐसा ये खिलाड़ी है जिसने लोगों को बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न दिया है पिछले 10 साल में। जिसने भी निचले लेवल से इन्वेस्टमेंट किया होगा वो मालामाल हो चुका है। लेकिन क्या ऐसी ही दौड़ फिर से देखने को मिलेगी? क्योंकि पिछले साल भर से स्टॉक बहुत ज़्यादा करेक्ट भी हो चुका है, लेकिन बिजनेस लगातार बढ़ रहा है। कंपनी के फ्यूचर प्लान बहुत शानदार है और कंपनी समझ सकते हो कि आप एक मजबूत खिलाड़ी अपने सेक्टर की। परंतु टेक्सटाइल सेक्टर में जो प्रॉब्लम चल रही है पिछले साल भर से, जियोपॉलिटिकल टेंशन और इन्फ्लेशन की प्रॉब्लम, उसका असर इस स्टॉक के भी ऊपर देखने को मिला, क्योंकि कंपनी ऑलरेडी 54% एक्सपोर्ट के ऊपर इस समय पूरा अपना कारोबार इनका डिपेंड है और इसी वजह से यहाँ पे कुछ असर देखने को मिल रहा है। लेकिन अब टेक्सटाइल के अलावा भी कंपनी का केमिकल डिवीजन बहुत अच्छा कर रहा है। आने वाले समय पेपर डिवीजन में भी कंपनी कुछ और अपना बिजनेस बढ़ाने की कोशिश कर रही है। मैनेजमेंट में बदलाव किया गया है, हर सेक्टर के लिए यानी हर डिवीजन के लिए अलग से मैनेजर अपॉइंट कर लिए गए। तो क्या आने वाले समय trident फिर से वैसा ही रिटर्न देगा, जानने की कोशिश करेंगे और इसकी सेहत को समझेंगे। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अभी लगभग सुबह के साढ़े दस ग्यारह का टाइम है। स्टॉक की शुरुआत आज 33.45 पर हुई, यानी फ्लैट शुरुआत हुई। कल की क्लोजिंग 33.45 की थी। इंट्राडे में 33.50 का हाई बनाया, नहीं कुछ समय के लिए स्टॉक थोड़ा सा आपको ऊपर जाता हुआ दिखाई देगा, लेकिन उसके बाद में इसमें कुछ दबाव देखने को मिला और 33.10 का इसने लो बनाया। अभी फिलहाल 33.25 के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है, जहाँ पे 0.60% की गिरावट देखने को मिल रही है, यानी कि आधा परसेंट की गिरावट है। अब इसके पीछे वजह कुछ रिटेल इन्वेस्टर जिनको लग रहा है कि यहाँ पे स्टॉक नहीं दौड़ेगा और अपने यहाँ से इन्वेस्टमेंट निकालना चाहते हैं, लेकिन यही बड़ी गलती है। आपको ये ध्यान होना चाहिए कि 76 पैसे का स्टॉक था जिसने लोगों को बम्पर रिटर्न दे दिया, यानी ये जिसका 1 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट था वो 44 लाख रुपीज़ का निवेश हो चुका है उनका और ये मालामाल कर चुका है स्टॉक 10 साल के अंदर। यानी आप ये देख सकते हो कि 5 जुलाई 2013 के इस पर जो प्राइस है एन एस ई पे 0.76 पैसे थी, यानी मात्र 76 पैसे का स्टॉक था। और आपको पता ही होगा कंपनी का केमिकल डिवीजन भी है, कंपनी पेपर का कारोबार भी करती है, कंपनी यान का प्रोडक्शन भी करती है और कंपनी का बात लेने बेड लेने का बिजनेस है और काफ़ी शानदार बिजनेस है। तो एक बात तो क्लियरली आप समझ ले, स्टॉक मार्केट में अगर आपको पैसे कमाने तो आपको लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक को होल्ड करना होगा। कोई भी स्टॉक अगर आप 2 महीने 4 महीने में अगर आप प्रॉफिट बुक करने की कोशिश करोगे तो उतना प्रॉफिट लिमिटेड ही मिलेगा या फिर लॉस भी हो सकता है। लेकिन अगर आपका नजरिया लॉन्ग टर्म का है, 5 से 10 साल का, तो वो स्टॉक आपको मालामाल करेगा ही करेगा। आप उदाहरण के लिए कोई भी स्टॉक देख सकते हैं जिन्होंने जिसमें काफ़ी अच्छा लोगों को रिटर्न दिया, लेकिन टाइम पीरियड के हिसाब से आप बड़े स्टॉक को भी देख सकते हो, जिसमें आप देख सकते हो टाटा मोटर्स कोरोना काल में वो साठ रुपये के आसपास आ गया था, सिक्सटी फाइव की इसने लो बनाई थी, लेकिन अब आप देख सकते हो कि वो छः सौ को क्रॉस कर गया है, तो बहुत ही बेहतर रिटर्न दिया है। इसी तरह से आप चाहे तो टाटा पावर को देख सकते हो। टाटा पावर भी ट्वेंटी एट के आसपास था, इस समय दो सौ के पार है, वैसे तीन सौ तक भी गया था। trident लिमिटेड जिसने कोरोना काल में ये तीन रुपये के आसपास था, सत्तर तक गया। तो इसी तरह से माहौल बन जाता है अगर आप उसको थोड़ा सा लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करेंगे तो। इस स्टॉक ने पिछले दस साल में फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड परसेंट का बम्पर रिटर्न दिया लोगों को। यानी साल भर पहले किसी ने अगर इसमें एक लाख रुपये लगा होता तो आप समझ सकते हो कि उसकी जो वैल्यूएशन है वो फोर्टी फोर लाख रुपये तक पहुंच गई होती। यहाँ पे कंपनी के मार्केट कैप की बात करो, सेवनटीन थाउजेंड को भी इसका इसका मार्केट कैप है और कंपनी मिड कैप बन चुकी है, जो दो तीन साल पहले एक पेनी स्टॉक हुआ करती थी, स्मॉल कैप कंपनी थी। और कंपनी का बिजनेस काफ़ी अच्छा है। कंपनी जो प्रोडक्ट बनाए उसमें गेहूं के भूसे से बने प्रिंटिंग पेपर, बुनाई और हौजरी धागे और सल्फ्यूरिक एसिड वगैरह बनाती है। तो ये आप खास समझ सकते हो, इसका जो पेपर बनाती है वो वेस्ट मटेरियल से ये पेपर बनाने वाली कंपनी है और बिजनेस इनका एक्सपोर्ट का काफ़ी अच्छा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न में देखिए प्रमोटर की हिस्सेदारी seventy three point one nine percent है और आप ये देख सकते हो किसी अगर प्रमोटर की होल्डिंग सेवेंटी फाइव परसेंट के अपर लिमिट के आसपास है तो उसमें प्रमोटर की पकड़ बहुत मजबूत है कंपनी में, ये हम समझ सकते हैं। जनरल पब्लिक के शेयर twenty five point five six percent है और काफ़ी अच्छा स्टॉक इस समय अपने फोर पॉइंट फाइव सिक्स के पीबी के आसपास ट्रेड कर रहा है। अब यहाँ पे एक बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है। इंडिया और European Union free trade agreement के लिए एक टेबल पे आ चुके हैं और बहुत जल्द यहाँ पे देख सकते हो कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन होगा। यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो दोनों कंट्रीज़ के बीच में है जिसमें यूरोपियन यूनियन शामिल है और इंडिया जो लीडर कॉन्फ्रेंस हो रही है, इसमें आप देखो सारे डिस्कशन हो रहे हैं किस तरह से फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को आगे बढ़ाए। नेट देखें तो जीरो ड्यूटी पॉलिसी के ऊपर जाने की तैयारी है, यानी किसी प्रकार की कोई ड्यूटी नहीं लगेगी और दोनों को म्यूचुअल बेनिफिट किस तरह से मिलेगा उसके ऊपर आगे बढ़ाया जा रहा है। तो ये टेक्सटाइल सेक्टर के लिए वरदान साबित होगा पूरा। अगर यूरोपियन यूनियन से अगर देखें तो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट अगर साइन हो जाता है तो इससे सीधा फायदा इंडिया के टेक्सटाइल कारोबार को होगा। और इसमें trident लिमिटेड जो एक लीडर है इस सेक्टर की और बहुत तेज़ी से अपने बिजनेस को आगे बढ़ा रही है, उनका यूरोपियन बाज़ार में काफ़ी अच्छा कामकाज है। ऐसे में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का उनको बहुत सारा बेनिफिट होगा और वो सीधा बांग्लादेश के टेक्सटाइल से टक्कर ले पाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो कि यू और इंडिया लीडर कॉन्फ्रेंस 2023 हुई है यूरोपियन पार्लियामेंट में पिछले सप्ताह, और जिसमें इंडिया की तरफ से भी भागीदारी ली गई वहाँ पे। और किस तरह से देखें तो फाइबर टू फैशन के जो जितने भी लीडर हैं उन्होंने भी यहाँ पे किस तरह से शिरकत की और इसको किस तरह से आगे बढ़ाया जाए, तो ये इसके ऊपर कोशिश की है। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट एक बहुत बड़ा हथियार साबित होगा टेक्सटाइल सेक्टर को फिर से बूस्ट देने के लिए। तो आप ये समझ ही सकते हो कि काफ़ी अच्छी विन विन सिचुएशन होगी दोनों कंट्रीज़ के लिए, और स्पेशली इंडिया का टेक्सटाइल सेक्टर इससे उसको एक नया जीवन दान मिल सकता है, जो प्रॉब्लम है वो कम हो सकती है। तो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट एक बहुत बड़ा हथियार हो सकता है। जीरो ड्यूटी पॉलिसी के तहत जो इनके इनपुट कॉस्ट है वो घटेगी और इनके जो प्रोडक्ट की उनको अच्छी कीमत मिल जाएगी, कम प्राइस में वो माल बेच भी पाएंगे। तो सारी जो बातें हैं ये साबित कर रही है कि इस, इस टेक्सटाइल सेक्टर के लिए अच्छे दिन अभी आने वाले हैं।
इसके अलावा भी सरकार की तरफ से बहुत सारी पॉलिसी को बनाई जा रही है जिससे राहत दी जा रही है। एक तरह से देखें तो पीएलआई स्कीम का बेनिफिट भी उठाया जा रहा है जिसमें trident भी शामिल है। इसके अलावा भी सरकार बहुत सारी जो टेक्सटाइल पार्क भी बना रहे हैं जिसका फ़ायदा भी मिल रहा है। तो बहुत सारी सरकार की जो पॉलिसी है वो इस समय टेक्सटाइल सेक्टर को बूस्ट दे रही है और जल्द ही टेक्सटाइल सेक्टर फिर से उभर जाएगा इस प्रॉब्लम से। अब अगर हम trident लिमिटेड की बात करें तो ये अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए एक्सपेंशन का प्लान लेके चल रहे हैं, मॉडर्नाइजेशन प्लान कर रहे हैं, यानी अपनी जो टेक्नोलॉजी है उसको नई टेक्नोलॉजी में कन्वर्ट कर रहे हैं, नई मॉडर्न टेक्नोलॉजी ला रहे हैं मशीनरीज में। इसके अलावा देखें तो केमिकल और टेक्सटाइल का जो डिवीजन का बिजनेस, उसके बिजनेस की कैपेसिटी को भी बढ़ा रहे हैं। ये जो सारी बातें साबित करी है कि आने वाले समय trident का बिजनेस डेफिनेटली बढ़ेगा और ये trident आने वाले समय मल्टी बैगर बन के रहेगा। जैसा इसने पिछले दो रिटर्न दिया वैसा ही ये दे सकता है। अब trident की बात करें, उन्नीस सौ नब्बे की बनी हुई एक कंपनी है और एक तरह से एक तो ये मार्केट लीडर है। ये वन बिलियन यूएस डॉलर की ये कंपनी है। राजेंद्र गुप्ता ने इस कंपनी की शुरुआत की थी और आप देख सकते हो कि ये टेरी टॉवेल के मार्केट में टॉप फाइव के अंदर पूरी दुनिया के अंदर इसका एक नाम है। और आप देखो लुधियाना बेस ये कंपनी है, होम टेक्सटाइल में बहुत ही मजबूत कंपनी है और आप हमें एक बिगेस्ट प्लेयर कह सकते हैं इसको। इसके अलावा कंपनी का जो बिजनेस है वो काफ़ी शानदार तरह से मार्केट लीडर है और जो पेपर बनाने का इसका बिजनेस है वो भी यूनिक है और बहुत सारे पैटर्न हासिल है इनको टेक्सटाइल के प्रोडक्ट की वजह से, क्योंकि इनके प्रोडक्ट अलग है। एक तरह से यान के बिजनेस में भी ये लीडर है कंपनी और बिजनेस लगातार बढ़ रहा है। ऐसे में ये स्टॉक यहाँ पे रुकने वाला तो नहीं है, बिल्कुल ये बात समझ में आ रही है। कंपनी का बिजनेस प्लान आगे बढ़ रहा है, पंजाब से वो मध्य प्रदेश तक आ गए और अब उनकी नज़र गुजरात के ऊपर है। बहुत जल्द गुजरात में भी वो कारोबार शुरू करने की प्लानिंग उनकी चल रही है। ऐसे में trident आने वाले इसमें डेफिनेटली एक मल्टी बैगर बनने की काबिलियत रखता है। कंपनी ने विजन 2025 भी पेश किया हुआ है, जिससे अगर आप देखें तो अपनी जो 12% ग्रोथ की संभावना देख रहे हैं बॉटम लाइन से, और इसमें आप देखें तो करीब 25,000 रुपीज़ का इनका यहाँ पे रेवेन्यू ग्रोथ हासिल करने की इन्होंने उम्मीद जताई है। उनका कहना है कि जो शेयर होल्डर है उनको भी हम बहुत सारा प्रॉफिट देना चाहते हैं, जिन्होंने भी trident पे भरोसा किया है वो आने वाले समय ये मालामाल हो जाए, इसके ऊपर कंपनी के पूरा का पूरा इस समय फोकस है। तो ये आप समझ ही सकते हो कि 2025 तक trident में निवेश करने वाले मालामाल हो सकते हैं, ये कंपनी का कहना है। तो कुल मिला के एक बेहतर निवेश का जरिया बनता है इस समय trident लिमिटेड में। आप देख इसका मार्केट कैप 16,944 रुपीज़ के आसपास है, करंट प्राइस की 33.20 की है, लो इसका 25 का और हाई इसका 43.80 का है। तो आप देख सकते हो कि फिलहाल ये अपने 52 वीक के हाई से नीचे है। वैसे इसने 70 का भी हाई बनाया था और ये बिल्कुल बॉटम प्राइस है और एक तरह से इसको बहुत मजबूत सपोर्ट मिला हुआ 33 का। यहाँ पे एंट्री अगर आप करोगे तो आपको नुकसान की संभावना कम हो जाएगी। स्टॉक का पी 38.40 का है, इसकी बुक वैल्यू 8.23 रुपीज़ है और डिविडेंड 1.08% का कंपनी ने दिया है। और जो सबसे बड़ी बात है कि इसका R O C eleven point nine percent है और इसका आर ओ ई 11% है, फेस वैल्यू वन रुपीज़ है। तो फंडामेंटल बहुत अच्छे है। सबसे बड़ी बात है कंपनी 41.3% का हेल्दी डिविडेंड पे आउट कर रही है, यानी अपने प्रॉफिट में कंपनी हिस्सेदार लगातार बना रही है। डेटर डेज में इंप्रूवमेंट हुआ है, 26.5 डेज थे जो पहले, वो अब 15.9 डेज पर आ चुका है। इसके अलावा कंपनी की वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट भी रिड्यूस हुई है, 72.6 डेज थे वो घट के अब 45.7 डेज पे आ गए।
यानी कंपनी की सेहत अंदर से सुधर रही है। और ये इशारा है कि स्टॉक आने वाले इसमें एक ज़बरदस्त रिटर्न भी दे सकता है। और बिजनेस तो बढ़ ही रहा है, साथ में कंपनी का जो आप देखें तो ग्राफ है जो लगातार रेवेन्यू प्रॉफिट है उसमें भी फिर से वृद्धि हुई है। आप देख सकते हो कि मार्च 2022 में 1870 को इसका रेवेन्यू था, जो सितंबर में गिर के 1438 को भी तक आ गया था। यानी तीन क्वार्टर से जो रिवेन्यू गिरा था वो मार्च में फिर से बढ़ा है और 1573 को भी तक पहुंच गया। और ये एक तरह से पॉजिटिव ट्रिगर है स्टॉक के लिए। इसके अलावा देख सकते हो कि प्रॉफिट मार्च 2022 में 181 को भी इसका प्रॉफिट था, लेकिन सितंबर में ये मात्र टू डिजिट में आ गया, 37.39 को भी इसका ही प्रॉफिट हुआ। लेकिन मार्च 2023 में फिर से 130 को भी इसका प्रॉफिट हुआ। और ये इशारा है कि ये स्टॉक कमाल कर सकता है। कंपनी का नेटवर्थ भी बढ़ा है। मार्च 2022 में जहाँ पे 3845 को भी इसके आसपास था, वो मार्च 2023 में 4193 को भी तक पहुंच गया। ऐसे में आप इसमें निवेश कर सकते हैं। आने वाले इसमें निकट भविष्य में स्टॉक 500 को भी टच कर सकता है, क्योंकि वो इसकी काबिलियत है। आप समझ सकते हो इसके अंदर वो पोटेंशियल है। जिस तरह से 76 पैसे का स्टॉक अगर 70 तक चला गया तो आने वाले समय ये 33 का स्टॉक 500 को आराम से टच कर सकता है। तो बिल्कुल लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर निवेश करिए, आने वाले समय आपको मालामाल कर देगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.